नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily one liners for exams 1 July 2022। आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहला under 23 Asian wrestling championships. Under 23 Asian wrestling championships 2022 हुआ था किर्गिस्तान का कैपिटल बिश्केक में। Kyrgyzstan one of the Central Asian countries है, आपको पता होगा। वैसे सेंट्रल एशियन कंट्रीज कौन कौन सा है? Kazakhstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan and Kyrgyzstan. आपसे एक सवाल है दोस्तों, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन या फिर एससीओ के बारे में आपने सुना होगा। इसमें 5 में से 4 सेंट्रल एशियन कंट्रीज मेंबर है। कौन सा सेंट्रल एशियन कंट्री है जो एससीओ में मेंबर नहीं है और वो क्यों नहीं है, ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताइए, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वापस आते हैं, अंडर 23 एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2022 में इंडिया 25 मेडल्स जीता है दोस्तों। इसमें 10 गोल्ड भी है, 8 मेडल्स फ्री स्टाइल रेसलिंग में आया है, 7 ग्रेको रोमन में आया है और वीमेन ने 10 मेडल जीता है। वैसे ये जो ग्रेको रोमन है दोस्तों, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। एक बार एक एग्जामिनेशन में पूछा था कि ये ग्रेको रोमन कैटेगरी किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, ठीक है। तो एक टाइप का रेसलिंग स्टाइल है ग्रेको रोमन। तो न्यूज क्या आया है, टोक्यो ओलंपियन दीपक पुनिया ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है 86 kilo free style weight category में। गोल्ड मेडल मिला है आसिस बेक वैजुल्ला ऑफ उज्बेकिस्तान को and silver medal Nurtilek Karipbayev of Kyrgyzstan को। अगला है नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच पहला टेनिस प्लेयर बना है जिन्होंने 80 मैचेस जीता है in all 4 grand slams. कौन कौन सा है दोस्तों? 4 ग्रैंड स्लैम्स। ऑस्ट्रेलियन ओपन सबसे पहला होता है जनवरी में, फिर फ्रेंच ओपन जिसे रोलांड गैरोस भी बोलते हैं, ये क्ले कोर्ट में होता है मई से जून तक। फिर विंबलडन जिसे यूके ओपन भी बोलते हैं कभी-कभी, ये ग्रास कोर्ट्स में होता है जून से जुलाई तक। फिर यूएस ओपन अगस्त में होता है, सबसे लास्ट ग्रैंड स्लैम भी यूएस ओपन है, ये हार्ड कोर्ट्स में होता है सितंबर में। तो अगर इस साल का विंबलडन भी नोवाक जोकोविच जीत जाता है तो उनका twenty first grand slam title होगा और विंबलडन में फोर्थ कॉन्सिक्यूटिव विक्ट्री होगा, क्योंकि 2018, 2019 एंड 2021 में नोवाक जोकोविच ने ही विंबलडन जीता था। वैसे सबसे ज्यादा विंबलडन टाइटल अभी तक जीता है रोजर फेडरर, 8 टाइटल्स। इनके बाद पीट साम्प्रास है जिनका 7 है। अगर नोवाक जोकोविच इस साल का विंबलडन जीत जाता है तो पीट साम्प्रास की टैली में आ जाएगा। अगला है ease of doing business. Government of India ease of doing business rankings release किया है। टॉप रैंक पे आया है आंध्र प्रदेश, 2020-21 फाइनेंशियल ईयर के लिए है। तो आंध्र प्रदेश का स्कोर है 97.89%। सेकंड प्राइज है गुजरात का 97.77%, जस्ट पीछे है। फिर तमिलनाडु 96.97%, फिर तेलंगाना 94.86%, ठीक है।
वैसे ये जो चार स्टेट्स है ना दोस्तों, आंध्र प्रदेश, गुजरात, तमिलनाडु एंड तेलंगाना, यही सबसे ज्यादा इंडियन इकोनॉमी के लिए कंट्रीब्यूट करते हैं, सबसे ज्यादा टैक्स पे करते हैं। इसके बारे में एक वीडियो हर्षित सर ने करीब एक साल पहले बनाया था। मतलब देखिए, गवर्नमेंट सारे स्टेट से टैक्स कलेक्ट करके अपने पास रख देते हैं, फिर फिनेंस कमीशन के थ्रू सारे स्टेट्स को रेवेन्यू डेफिसिट ग्रांट देते हैं, ये सब आपको मालूम होगा। तो बेसिकली मेरा कहने का मतलब ये है, ये चार स्टेट्स बहुत ज्यादा काम करके पूरी इंडियन इकोनॉमी को इतना ज्यादा सपोर्ट कर रहा है कि बाकी स्टेट्स को देने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पैसे हैं। समझ गए आप, जो भी है। नाउ फिर Haryana, Karnataka and Punjab top achievers position में आया है दोस्तों। इन्होंने बिजनेस रिफॉर्म्स एक्शन प्लान को बहुत अच्छी तरीके से इंप्लीमेंट किया। ये जो business reforms action plan jointly formulate किया था department of promotion of industry and internal trade and the World Bank. आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए ये जो department for promotion of industry and internal trade किस मिनिस्ट्री के अंडर आता है। वैसे आंध्र प्रदेश का industries department significant progress display किया है बाकी सारे स्टेट से, और इन्होंने काफी सारे रिफॉर्म्स भी लेके आया, रेगुलेटरी, प्रोसेस, ट्रांसपेरेंसी। देखा जाएगा तो 2017-18 फाइनेंशियल ईयर में इन्होंने 372 रिफॉर्म्स किए, 2019-20 में 187 एंड 2020-21 में 301। तो इनका ये एफिशिएंसी इन एडमिनिस्ट्रेशन की वजह से कोरोना वायरस पैंडेमिक से जो इकोनॉमी डाउन गया था ना, उसे बहुत जल्दी रिकवर भी कर पाया। अगला है NITI Aayog and TIFAC report. NITI Aayog and TIFAC ने एक रिपोर्ट रिलीज किया है। रिपोर्ट का टाइटल है forecasting penetration of electric two wheelers in India. तो बेसिकली इंडिया में इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स कितना डोमिनेट करेंगे पूरे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में, इसके बारे में एक रिपोर्ट है दोस्तों। वैसे टाइफा का फुल फॉर्म क्या है? Technology information forecasting and assessment council. ये बेसिकली एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूशन है under the department of science and technology. तो इस रिपोर्ट के हिसाब से 100% penetration of electric two wheelers होगा इंडियन मार्केट में बाय फाइनेंशियल ईयर 2026-27। पर ये कुछ फैक्टर्स के ऊपर डिपेंडेड है दोस्तों, जैसे कि डिमांड इंसेंटिव्स कितना होगा, कॉस्ट ऑफ बैटरी कितना होगा, व्हीकल का परफॉर्मेंस कितना होगा in terms of both range and power. वैसे रिसेंटली आपने सुना होगा इलेक्ट्रिक टू व्हीलर से रिलेटेड कुछ नेगेटिव न्यूज आए थे, आग पकड़ रहा है करके, बैटरी एक्सप्लोड हो रहा है करके, दो तीन इंसिडेंट्स हुआ था पुणे में और भी कहीं पे भी हुआ था, ठीक है। सो इनके रिपोर्ट के हिसाब से फाइनेंशियल ईयर 2028-29 तक sale of electric two wheelers 220 lakh units cross करेंगे, ठीक है। पर ये सारे जो फैक्टर्स है इसके ऊपर डिपेंडेड होगा। अगला है PSLV C fifty three mission. Indian Space Research Organisation successfully launch किया है polar satellite launch vehicle C fifty three. इसमें तीन सिंगापुर सैटेलाइट्स थे दोस्तों। ये ISRO का सेकंड मिशन है इस साल का, और सेकंड डेडिकेटेड कमर्शियल मिशन है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड का। न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड या फिर NSIL, इसके बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया है। ये एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है under the government of India. और ISRO का कॉमर्शियल आर्म भी आप बोल सकते हो। बेसिकली जितने कॉमर्शियल सैटेलाइट्स है वो एनएसएल के थ्रू ही लॉन्च होता है। अब कॉमर्शियल सैटेलाइट्स मतलब क्या होता है? देखिए एक होता है गवर्नमेंटल पर्पस के लिए सैटेलाइट्स लॉन्च करना, दूसरा होता है कुछ कॉमर्शियल पर्पसेस के लिए। कॉमर्शियल पर्पसेस मतलब देखिए फॉर एग्जांपल डीटीएच कंपनी से Tata Sky, Reliance, Videocon etcetera etcetera, उन्हें अगर उनके रिक्वायरमेंट के हिसाब से कुछ सैटेलाइट भेजना है उनके लिए, तो ये क्या हो गया, कॉमर्शियल सैटेलाइट हो गया, वो कॉमर्शियल पर्पस के लिए है कि नहीं। अब ये जो सिंगापुर ने तीन सैटेलाइट्स लॉन्च किया है ये भी कॉमर्शियल पर्पस के लिए लॉन्च किया है। वैसे इन सैटेलाइट्स का नाम दिया है DSEO, NISAR and Scoop one. For example देखिए स्कूप वन एक स्टूडेंट सैटेलाइट है और ये लॉन्च करवाया है NTU school of electrical and electronic engineering. तो बेसिकली स्टूडेंट्स के ट्रेनिंग के लिए ये जो पर्टिकुलर सैटेलाइट है ये लॉन्च किया है। और ये लॉन्च कहां पे हुआ था? श्रीहरिकोटा में, सतीश धवन स्पेस सेंटर। और पीएसएलवी का ये फिफ्टी फिफ्थ मिशन था दोस्तों, और फिफ्टींथ मिशन था using PSLV core alone variant. अब आप पूछोगे ये पीएसएलवी कोर अलोन वेरिएंट क्या है? देखिए पीएसएलवी का दो ऑपरेशनल वेरिएंट है, एक पीएसएलवी सीए मतलब कोर अलोन, दूसरा पीएसएलवी एक्सएल। अब इन दोनों का मेजर डिफरेंस ये है दोस्तों, पीएसएलवी कोर अलोन वेरिएंट में स्ट्राप ऑन मोटर्स नहीं रहता। देखिए रॉकेट का इनिशियल स्टेज में थ्रस्ट बढ़ाने के लिए मोटर्स अटैच करते हैं, ठीक है, रॉकेट के साथ। अब ये जो कोर अलोन में इस तरह कोई स्ट्राप ऑन मोटर्स नहीं होगा, दूसरे में स्ट्राप ऑन मोटर्स रहते हैं। ये मेजर डिफरेंस है, और भी कई सारे टेक्निकलिटीज है, उतना डीप जाने की जरूरत नहीं है। Final news, government keeps interest rates unchanged. देखिए government of India financial year का हर क्वार्टर में स्मॉल सेविंग स्कीम्स का इंटरेस्ट रेट्स रिलीज करते हैं। तो अभी सेकंड क्वार्टर चल रहा है 2022-23 फाइनेंशियल ईयर का, तो सारे जो स्मॉल सेविंग स्कीम्स का इंटरेस्ट रेट पिछले क्वार्टर में जैसा था वैसे ही इस बार भी है। देखिए पब्लिक प्रोविडेंट फंड इसका 7.1% है, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट का 6.8% है। फिर देखिए सुकन्या समृद्धि योजना है उसका 7.6% है, सेविंग डिपॉजिट्स का 4% पर आना। वैसे दोस्तों इन्फ्लेशन ज्यादा चल रहा है आजकल, मई में रिटेल इन्फ्लेशन 7.04% था। आरबीआई रिसेंटली रिपो रेट भी इंक्रीज किए थे, मई में 40 बेसिस पॉइंट्स इंक्रीज किए थे, जून में 50 बेसिस पॉइंट्स इंक्रीज किए थे। वैसे रिपो रेट मतलब क्या होता है? जिस रेट में reserve bank of India commercial banks को पैसा लेंड करता है, ठीक है। और एक होता है रिवर्स रिपो रेट, सीधा उल्टा। नाउ और एक इंटरेस्ट रेट इधर दिया हुआ है, five year senior citizen saving scheme का इंटरेस्ट रेट 7.4% है। तो कहने का मतलब यह है स्मॉल सेविंग स्कीम में सबसे ज्यादा interest rate senior citizen saving scheme को मिल रहा है, वह है 7.4%, बाकी सब उससे नीचे है। पब्लिक प्रोविडेंट फंड का देखिए 7.1% है, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट का देखिए 6.8% है। तो ठीक है, ये हर क्वार्टर में चेंज होता है, बस आपको स्मॉल सेविंग स्कीम्स कौन कौन सा है ये मालूम होना चाहिए।
इन्फ्लेशन रेट वगैरह आपको पता है ये चेंज होता रहता है, तो ये सब रटा मारने की जरूरत नहीं है, बस आपको एक समझ होनी चाहिए सबके। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a.